Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए मिक्स 100 जीके के एमसीक्यू लेकर आए हैं। इसमें आपके हमेशा की तरह पांच पार्ट होंगे। ये सीरीज़ मैंने अभी नई स्टार्ट की है, ये पांचवा वीडियो है इस सीरीज़ का। आप लोग बहुत प्यार दे रहे हो, बहुत सपोर्ट दिखा रहे हो। ऐसे ही एग्जाम में आपको क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ही हम लेकर आए हैं। इसमें आपके 20 करंट अफेयर्स के क्वेश्चन, 20 history के क्वेश्चन, 20 geography, 20 पॉलिटी और 20 साइंस, मतलब कोई भी सब्जेक्ट नहीं बचेगा। मिक्स क्वेश्चन ऐसे ही पढ़ना चाहते हैं। अच्छा, आप लोगों से एक उम्मीद और करेंगे कि जब वीडियो खत्म हो जाएगा तो शेयर और कर दो, थोड़ा दो चार ग्रुप में शेयर कर दो। व्यूज़ कम आ रहे हैं, हम मेहनत इतनी कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों का थोड़ा सा सपोर्ट और चाहिए। व्हाट्सअप और टेलीग्राम पे जो जो ग्रुप हैं उसमें शेयर कर देना वीडियो देखने के बाद, ठीक है। लाइक भी कर देना पुराने नए स्टूडेंट मिलके। करते हैं इस मिक्स क्वेश्चन के जीके के पांचवें वीडियो को स्टार्ट। बाकी के चार वीडियो जो हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबकी लिंक मिल जाएगी, अच्छे से पढ़ो, प्रैक्टिस करो, हमारे चैनल पर प्रैक्टिस कराई जाती है आपको। पहला क्वेश्चन, सबसे पहले भाग एक करंट अफेयर्स, 20 प्रश्न। महिला समानता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो महिला समानता दिवस ये आपका प्रतिवर्ष हर साल की 26 अगस्त को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी 26 अगस्त प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किसे किया गया? तो यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 ये एंजेला मार्केल को मिला है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी एंजेला मार्केल प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा शांति पुरस्कार के लिए। अंतरराष्ट्रीय डॉग दिवस, अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल डॉग डे कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 26 अगस्त को। ऑप्शन नंबर ए 26 अगस्त प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किस नेता की पुण्यतिथि पर न्यू इंडिया पुस्तक का विमोचन हुआ? तो न्यू इंडिया पुस्तक का विमोचन अरुण जेटली की पुण्यतिथि पर हुआ। Option number C Arun Jaitley ji की पुण्यतिथि पर हुआ। किसने किया, अभी आगे आपको यह भी क्वेश्चन आएगा। भारत ने किस पड़ोसी देश के साथ दो रेलवे परियोजनाओं के लिए परामर्श अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत और बांग्लादेश के बीच दो नई दो रेलवे परियोजनाओं के लिए हस्ताक्षर हुए हैं। ऑप्शन नंबर ए भारत और बांग्लादेश प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किस वरिष्ठ नेता ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी जो थी उसके सभी पदों से, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा गुलाम नबी आजाद जी ने इस्तीफा दे दिया है। Option number D Ghulam Nabi Azad ji right answer है। पद्म विभूषण स्वर्गीय अरुण जेटली जी के चुनिंदा लेखों का संकलन न्यू इंडिया, अभी बताया था आपका न्यू इंडिया पुस्तक का विमोचन हुआ है। इस पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो राइट आंसर हो जाएगा एम के एम वेंकैया नायडू जी ने, ऑप्शन नंबर बी।
एम वेंकैया नायडू जी ने इस पुस्तक का विमोचन किया है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे कि हाल ही में आठवीं भारत ब्राजील संयुक्त आयोग जो है आयोग की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो भारत ब्राजील की संयुक्त आयोग की आठवें नंबर की बैठक यह आयोजित की गई थी आपकी ब्राजीलिया में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, ब्राजीलिया प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के श्रम मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के जो श्रम मंत्री हैं उसका राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ और उसका आयोजन किया गया आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, आंध्र प्रदेश प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, भारत की पहली समग्र शूटिंग रेंज का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो भारत की मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लो, स्टार लगा लो इस क्वेश्चन में। भारत की पहली समग्र शूटिंग रेंज का उद्घाटन ये I N S कर्ण में किया गया। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, I N S कर्ण प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपके लिए हमने बहुत ही शानदार पिछले 30 साल से बार-बार एग्जाम में आए हुए दस हजार जीके के एमसीक्यू तैयार किए हैं। कितने? दस हजार जीके के एमसीक्यू जो पिछले 30 साल से बार-बार एग्जाम में आ रहे हैं। इसकी पीडीएफ तैयार की गई है और इसकी पीडीएफ तीन सौ रुपये में है, लेकिन स्टार्टिंग के एक हज़ार छात्रों को जो हमारे चैनल से जुड़े हैं, एक हज़ार बच्चों को ये सिर्फ निन्यानवे रुपये में मिल रही है। ऑफर चल रहा है एक हज़ार बच्चों को पिछले तीस साल से एग्जाम में बार बार आए हुए, बार बार पूछे गए क्वेश्चन दस हजार जी के निन्यानवे रुपये में जिसको भी पीडीएफ चाहिए हो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए। वहां पर आपको व्हाट्सअप से जो है पीडीएफ आपको मिल जाएगी, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से आप पीडीएफ मंगा सकते हैं। जरूर परचेस करना, तीस साल से भारत के हर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपको फायदा करेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लिबर्टी मेडल दो हज़ार बाईस से किसे सम्मानित किया गया? तो लिबर्टी मेडल दो हज़ार बाईस इससे सम्मानित किया गया है आपका वोलेदिमिर जेलेंस्की। अब आपको कमेंट करके बताना, ये बहुत ज्यादा हाईलाइट हैं, ये किस देश से संबंधित हैं, इनका नाम हाईलाइट क्यों है? वोलोदिमीर जेलेंस्की कौन है? आप में से बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आ सकता है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस किस राज्य में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया? तो होमी भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र ये पंजाब में स्थापित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए, पंजाब राज्य में इसको स्थापित किया गया है। बांग्लादेश मूल की फहमिदा अजीम ने किस श्रेणी के तहत पुलित्जर पुरस्कार दो हज़ार बाईस जीत लिया है? देखिए पुलिस पुरस्कार बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, पुरस्कार और उनके विजेता। तो पुलित्जर पुरस्कार दो हज़ार बाईस किसको मिला है? बांग्लादेश मूल की फहमिदा अजीम है और इनको मिला है इलस्ट्रेटेड रिपोर्टिंग और कमेंट्री। ऑप्शन नंबर यहां पर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। इसके लिए पुलित्जर पुरस्कार मिला है 2022। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने हाल ही में किस ग्रह की नई तस्वीरें खींची है? तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है और इसने हाल ही में बृहस्पति ग्रह की नई फोटो खींची है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य ने अवैध शराब नशीली दवाओं के व्यापार की जांच के लिए एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया? तो एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स ये यूपी उत्तर प्रदेश सरकार ने गठित किया है। इसका ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश यूरोपीय संघ में फास्टेस्ट एजिंग कंट्री मतलब तेजी से बूढ़ा होने वाला देश बन गया है? तो यूरोपीय कंट्री में तेजी से बूढ़ा होने वाला देश बन गया है, उसका नाम है आपका पुर्तगाल। ऑप्शन नंबर सी पुर्तगाल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अंतरिक्ष गतिविधि की निगरानी के लिए भारत की पहली वेधशाला किस राज्य में जो है स्थापित की जाएगी? तो भारत की सबसे पहली वेधशाला है अंतरिक्ष गतिविधि की निगरानी करने के लिए, ये उत्तराखंड में स्थापित की जाएगी। Option number D Uttarakhand right answer है। भारत सरकार द्वारा किस लोक नृत्य को यूनेस्को की अमृत सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामित किया गया है? तो भारत की तरफ से गरबा को यूनेस्को की एक अमृत सांस्कृतिक विरासत सूची है उसमें शामिल करने के लिए नामित किया गया भारत की तरफ से। और ये रहा बीसवां क्वेश्चन, इसका आंसर आप कमेंट करके बताएंगे, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस का अनावरण किस शहर में किया गया? आपको मैं दो ऑप्शन दे रहा हूं, बेंगलुरु और पुणे में से एक आंसर सही है। जिसको नहीं पता कमेंट करके बता देना, मैं आपको इसका सही आंसर बता दूंगा। चूंकि ये सबसे पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस है इसलिए इंपॉर्टेंट है। यदि आपको नहीं पता तो इसको भूलना नहीं, इसको कमेंट कर देना कि सर मुझे इसका आंसर नहीं पता, बीसवां भाग एक का बीसवां लिख देना, नहीं पता करंट अफेयर्स का, मैं आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बता दूंगा। बेंगलुरु और पुणे में से टिक लगाओ, आपके हिसाब से क्या सही आंसर है। चलते हैं भाग दो की तरफ। भाग दो है history के बीस क्वेश्चन, उसके बाद आपके पॉलिटी भूगोल के बीस क्वेश्चन, पॉलिटी के बीस क्वेश्चन और साइंस के बीस क्वेश्चन। ऐसे ही थाम के बैठिए, अपने आप को पढ़ाई में बिल्कुल कोताही नहीं करना है। प्रैक्टिस सेट लगाते चलेंगे ना हमारे चैनल के, तो भी आपका सिलेक्शन पक्का है, क्योंकि हम मिक्स क्वेश्चन ला रहे हैं GK gs के। history भाग दो, पहला क्वेश्चन, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का यूज किया गया है? तो ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का यूज किया गया है इंद्र के लिए, ऑप्शन नंबर ए। हाँ, जिसको भी पीडीएफ चाहिए दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना। तीस साल से भारत के सभी एग्जामों में पिछले तीस साल से बार बार पूछे गए दस हजार जीके के क्वेश्चन है और स्टार्टिंग के एक हजार बच्चों को सिर्फ निन्यानवे मिलेगा। जिसको चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर लेना जब भी आपको टाइम मिले, स्क्रीनशॉट लेके रख लो, नंबर सेव कर लो। इंद्र को कहा जाता है पुरंदर। क्वेश्चन नंबर दो, शल्व सत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो शल्व सत्र ये आपकी ज्यामिति से संबंधित पुस्तक है। ऑप्शन नंबर ए ज्यामिति प्रश्न के लिए राइट आंसर है।
अस्तो मा सदगमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय, कहां से लिया गया है? तो ये लिया गया है आपका उपनिषद से, ऑप्शन नंबर ए उपनिषद से लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन पूछा गया है आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम कहां पर बसे थे? तो आर्य भारत में बाहर से आए और पंजाब में सबसे पहले, पंजाब जो कि आधा पंजाब पाकिस्तान में भी आपको पता होगा, पाकिस्तान में भी पंजाब है, सिंध प्रांत और भारत में भी है, तो वो जो एरिया था पूरा उसमें बसे थे, ठीक है। वैसे तो सप्त सिंधु कहा जाता है, सप्त सिंधु गंगा नदी किनारे तक का एरिया पूरा कहलाता है। Option number C Punjab right answer है। वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? तो वेदों को अपौरुषेय इसलिए कहा गया है क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक इनमें से कौन है? तो वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक आपके उलुक कणद हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी उलुक कणद प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक इनमें से कौन है? तो मीमांसा या पूर्व मीमांसा इसके प्रतिपादक आपके हैं Jaimini. Option number A Jaimini प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वेदांत या उत्तर मीमांसा इस दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो वेदांत भी बोलते हैं उत्तर मीमांसा को, और बादरायण वेदांत, ऑप्शन नंबर बी वेदांत के प्रतिपादक कौन है दर्शन के? बादरायण, ऑप्शन नंबर बी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहां पर देखिए पूर्व मीमांसा है और यहां उत्तर मीमांसा, कंफ्यूज मत होना। पूर्व मीमांसा जैमिनी और उत्तर मीमांसा बादरायण, या फिर मीमांसा के लिए आए तो जैमिनी, वेदांत आए तो बादरायण। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो ऋग्वेद का नवा मंडल, ये पूर्णतः सोम को समर्पित मंडल है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी नवा मंडल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध, जिसको दशराज युद्ध भी कहा जाता था, किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो दशराज युद्ध ये परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया। ऑप्शन नंबर यहां पर डी परुष्णी नदी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा एक बटे छह, ऑप्शन नंबर सी एक बटे छह प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 800 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व का का, काल किस युग से जुड़ा है? तो 800 से 600 ईसा पूर्व ये ब्राह्मण युग कहलाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए ब्राह्मण युग प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस काल में अक्षत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? तो अक्षत की अवधारणा स्पष्ट रूप से धर्मशास्त्र के काल में उदित हुई। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, थोड़ा टफ क्वेश्चन है, धर्म काल प्रश्न धर्मशास्त्र के काल में राइट आंसर हो जाएगा। एशिया माइनर स्थित बोगाज कोई का महत्व क्यों है? तो बोगाज कोई एशिया माइनर स्थित, इसका महत्व इसलिए है क्योंकि वहां जो अभिलेख प्राप्त हुए उनमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य का उल्लेख मिलता है, इसलिए आपका बोगाज कोई का महत्व है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा बोगाज कोई के लिए।
गायत्री मंत्र देवी सावित्री को संबोधित किस पुस्तक से मिलता है? तो गायत्री मंत्र जो मिला गया है ये आपका ऋग्वेद से मिला है। ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था इनमें से किसने? तो जो न्याय दर्शन है उसको गौतम ने प्रचारित किया था। ऑप्शन नंबर बी गौतम प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे, निष्क क्या था? तो प्राचीन भारत में निष्क ये स्वर्ण आभूषण को निष्क कहा जाता था। ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण आभूषण को निष्क कहा जाता था प्राचीन भारत में। योग दर्शन के प्रतिपादक इनमें से कौन है? तो योग दर्शन जो है इसके प्रतिपादक यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए उसमें से आपके पतंजलि हैं। ऑप्शन नंबर ए पतंजलि प्रश्न के लिए योग दर्शन के प्रतिपादक राइट आंसर है। उपनिषद पुस्तकें हैं किस पर? तो उपनिषद ये दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं। ऑप्शन नंबर डी दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं उपनिषद। और ये रहा बीसवां क्वेश्चन, इसका आंसर आप हमेशा की तरह आप बताएंगे। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी इनमें से कौन सी है? आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी? मैं आपको दो नदी बता रहा हूं, एक सिंधु दूसरी गंगा, इनमें से आपको आंसर देना है। आरंभिक वैदिक साहित्य की बात हो रही है, सिंधु और गंगा, किस नदी का वर्णन सबसे अधिक मिला है? जिसको नहीं पता लिख देना सर भाग दो का आंसर नहीं पता, भाग दो का लास्ट क्वेश्चन है ये, इसके बाद भाग तीन स्टार्ट होगा, तो लिख देना भाग दो का लास्ट क्वेश्चन का आंसर नहीं पता, मैं आपको कमेंट करके बता दूंगा, ठीक है। भाग तीन स्टार्ट करते हैं, भूगोल geography. उससे पहले वही इंफॉर्मेशन, जिसको भी पीडीएफ चाहिए अभी स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट में आपका नंबर भी आ जाएगा, फिर बाद में वीडियो खत्म होगा तो कॉल करके आप पीडीएफ परचेस कर सकते हैं। एक हज़ार बच्चों के लिए पूरे भारत के एग्जामों में तीस साल से आए हुए क्वेश्चन, दस हजार जी के एमसीक्यू, सिर्फ निन्यानवे रुपए में एक हजार बच्चों के लिए। करते हैं भाग तीन का स्टार्ट। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कच्चे रेशम का उत्पादक उत्तम उत्पादक है? तो कच्चे रेशम का उत्तम उत्पादक है आपका कर्नाटका राज्य। ऑप्शन नंबर सी कर्नाटका राज्य राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह का रंग नारंगी है और उस पर सफेद धारियां या बैंड हैं? राइट आंसर हो जाएगा बृहस्पति ग्रह की आप फोटो देखेंगे तो नारंगी और उस पर धारियां बीच बीच में सफेद सफेद धारियां हैं। ऑप्शन नंबर सी बृहस्पति ग्रह प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो इसमें आपसे पूछा गया अगले क्वेश्चन में कि अमावस्या के अवसर पर जब धरती से देखने पर सूर्य और चांद एक ही संयोजन में दिखें तो इस अवस्था को क्या कहा जाता है? तो अमावस्या के अवसर पर सूर्य को जब धरती से देखेंगे धर तो आपका चांद और सूर्य एक ही दिशा में दिखे तो ऐसी जो अवस्था होती है उस समय लगता है आपका सूर्य ग्रहण। ऑप्शन नंबर ए सूर्य ग्रहण प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
सिमलीपाल बायो रिजर्व कहां पर स्थित है? तो सिमलीपाल बायो रिजर्व यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा ये उड़ीसा में है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी उड़ीसा राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। ग्रहों की परिक्रमा पथ का आकार कैसा है? तो ग्रहों की जो परिक्रमा पथ का आकार होता है ये आपका फैला हुआ वृत्त है। ऑप्शन नंबर डी फैला हुआ वृत्त राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बर्फ और धूल के न्यूक्लियस से बना खगोलीय पिंड है? राइट आंसर हो जाएगा यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कोमेट, ये बर्फ और धूल के न्यूक्लियस कण से बने हुए पिंड कहलाते कोमेट। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस ग्रह को प्रातः या संध्या का तारा कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका वीनस को प्रातः और शाम का तारा या भोर का तारा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर वीनस, शुक्र, वीनस मतलब शुक्र राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल तिब्बत में से है? तो तिब्बत में से उद्गम स्थल है आपका यहां पर जो दी गई है उसमें से ब्रह्मपुत्र नदी, ये तिब्बत में इसका उद्गम स्थल है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी ब्रह्मपुत्र नदी राइट आंसर हो जाएगा। ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में राइट आंसर हो जाएगा आपकी काली मिट्टी पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी काली मिट्टी राइट आंसर है। वायुमंडल के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वायुमंडल का जो अध्ययन होता है ये आपका मीटियोलो meteorology, option number B meteorology कहलाता है। Option number B right answer है। यदि आप फिलिथियो द्वीप पर हैं तो किस देश में होंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा यदि आप फिलिथियो द्वीप पर हैं तो आप होंगे मालदीव में। ऑप्शन नंबर सी मालदीव में पड़ता है फिलिथियो द्वीप। प्लूटो के चांद का नाम क्या है? तो प्लूटो जो है इसके चांद का नाम है आपका Charon. Option number A Charon प्रश्न के लिए प्लूटो के चांद के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मदुरै शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो मदुरै शहर ये आपका वेंगे नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी वेंगे नदी राइट आंसर हो जाएगा। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो भारत के राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वन क्षेत्र पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में निम्नलिखित में से कौन से राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र मैंग्रोव के तहत आता है? तो भारत के अंदर सर्वाधिक क्षेत्र पश्चिम बंगाल का ये मैंग्रोव के तहत आता है। ऑप्शन नंबर डी पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक क्षेत्र मैंग्रोव के तहत आता है। हमारे ग्रह धरती का नाम किस भाषा से उत्पन्न है? तो हमारा जो ग्रह धरती इसका नाम अर्थ अंग्रेजी भाषा से उत्पन्न है। ऑप्शन नंबर सी अंग्रेजी भाषा से उत्पन्न है। तारे मुख्यतः किससे बने होते हैं? तो तारे जो है ये मुख्यतः हाइड्रोजन तथा हीलियम के बने होते हैं। ऑप्शन नंबर सी हाइड्रोजन तथा हीलियम राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से किसे अरेबियन समुद्र की रानी कहा जाता है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से कोचीन को अरेबियन समुद्र की रानी कहा जाता है। यहां पर option number C Cochin right answer हो जाएगा।
यारलंग त्सेंगो का प्रचलित नाम है, किसका प्रचलित नाम है? तो यारलंग त्सेंगो ये ब्रह्मपुत्र नदी का तिब्बत में प्रचलित नाम है। ऑप्शन नंबर बी, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में बोला जाता है इस नाम से। ओजोन का रासायनिक केमिकल फॉर्मूला क्या है? ये आज का आखिरी क्वेश्चन है। ओजोन परत पाई जाती है किस मंडल में, ये बताना है, और ओजोन को क्या कहा जाता है, ये आपका भाग तीन का आखिरी क्वेश्चन है। इसके बाद आपका पॉलिटी और इसके बाद आपका साइंस, दो भाग और बचे हैं, सिर्फ 20-20 क्वेश्चन बचे हैं। तो यहां तक जिसने पूरा वीडियो देखा है बिल्कुल बने रहे, आपका ही सिलेक्शन होने वाला है क्योंकि आप पढ़ाई में बिल्कुल कोताही नहीं बरतते। तो इसका क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और चलते हैं भाग चार की तरफ। जिसको भी पीडीएफ चाहिए अभी नंबर का स्क्रीनशॉट ले लो, वीडियो के अंत में आप बात कर लेना, ठीक है। भाग चार पॉलिटी सिर्फ 20 क्वेश्चन और भाग पांच साइंस सिर्फ 20 क्वेश्चन, सुपर फास्ट स्पीड में। पहला क्वेश्चन, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने किस वर्ष में प्रथम लोकसभा चुनाव जीता था? तो प्रणब मुखर्जी ने सबसे पहले लोकसभा चुनाव जीता था, वो था सन 2004। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में प्रावधान है? तो केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में प्रावधान है भाग आठ में। यहां पर ऑप्शन नंबर डी भाग आठ राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में उल्लेख किया गया है? तो राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में उल्लेख किया गया है अनुच्छेद चौवन में। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद चौवन राइट आंसर है। आपातकाल 1975 से 77 के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति थे doctor Fakhruddin Ali Ahmed ji. Option number यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। न्यूनतम समर्थन मूल्य डैश द्वारा घोषित किया जाता है। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य आर्थिक, एक सेकंड थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, तो ये आ गया क्वेश्चन, न्यूनतम समर्थन मूल्य डैश द्वारा घोषित किया जाता है। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति इसको घोषित करती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीवन की रक्षा और व्यक्तित्व स्वतंत्रता की गारंटी देता है? राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21 जीवन की रक्षा और व्यक्तित्व स्वतंत्रता की गारंटी देता है, ऑप्शन नंबर बी। संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता किसने की? संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता doctor B R Ambedkar ji ने की। Option number D right answer है। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में आपका भाग नौ जोड़ा गया। ऑप्शन नंबर सी भाग नौ राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने दलित वर्ग संघ की स्थापना की? तो दलित वर्ग संघ की स्थापना doctor B R Ambedkar ji ने की थी। Option number C doctor B R Ambedkar ji right answer है। भारत के केंद्रीय बजट और रेल बजट के का किस वर्ष में विलय हुआ? तो केंद्रीय बजट और रेल बजट ये 2016 में इसको विलय कर दिया गया था। ऑप्शन नंबर डी 2016 राइट आंसर है। भारत में सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय इनमें से कौन सा है? तो सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय ये आपका हो जाएगा उच्चतम न्यायालय। ऑप्शन नंबर बी उच्चतम न्यायालय राइट आंसर है।
किस अनुच्छेद के तहत भारत के प्रत्येक नागरिक को स्वस्थ, स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया है? तो स्वास्थ्य का अधिकार भारत के प्रत्येक नागरिक को अनुच्छेद 21 के तहत दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 21 राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री का कार्यकाल 13 दिनों का था? तो राइट आंसर हो जाएगा 13 दिन का कार्यकाल अटल बिहारी वाजपेयी जी का था। Option number B Atal Bihari Vajpayee ji right answer है। किस, किसने प्रांतीय संविधान समिति का नेतृत्व किया? तो प्रांतीय संविधान समिति का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया। Option number C right answer है। स्वतंत्र भारत के पहले मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के सबसे पहले मुख्य न्यायमूर्ति हीरा लाल जे कानिया जी थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। भारत के, भारत में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत में राज्य के राज्यपाल की जो नियुक्ति होती है राष्ट्रपति के द्वारा होती है। Option number C right answer हो जाएगा। भारत में लोकसभा चुनाव कौन आयोजित कराता है? तो लोकसभा चुनाव निर्वाचन जो आयोग रहता है, निर्वाचन आयोग ये कराता है आयोजित। ऑप्शन नंबर सी निर्वाचन आयोग राइट आंसर है। ब्रिटिश संसद के किस अधिनियम ने ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ब्रिटिश राज में स्थानांतरित कर दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम अठारह के द्वारा जो है शक्तियां ब्रिटिश राज में स्थानांतरित कर दी गई थी। भारत में संघ बनाना एक कौन सा अधिकार है? तो भारत में संघ बनाना एक मौलिक अधिकार है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। और ये रहा इस भाग का आखिरी क्वेश्चन बीसवां। इसके बाद केवल एक भाग बचेगा साइंस, उसके सिर्फ बीस क्वेश्चन। तो इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके मुझे बताएंगे कि कौन सी केंद्रीय एजेंसी केंद्र सरकार की ओर से मुद्रा नोट जारी करती है। बताइए। इसके बाद सिर्फ 20 क्वेश्चन बचे हैं, साइंस का पार्ट आपका लास्ट पार्ट बचा है। इस प्रश्न का आंसर कमेंट करके आप बताइएगा। मैं आपको ऑप्शन दे देता हूं, भारतीय रिजर्व बैंक या फिर सेबी। कौन मुद्रा नोट जारी करता है? भारतीय रिजर्व बैंक या फिर सेबी, इनमें से मुद्रा नोट कौन जारी करता है? ठीक है, अब बढ़ते हैं आखिरी भाग, भाग पांच, साइंस के सिर्फ 20 क्वेश्चन, जल्दी जल्दी साइंस के 20 क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? दोस्तों जिसने भी वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया हो, अब तो इतने क्वेश्चन पढ़ लिए, अब तो हमारी मेहनत आपको दिख गई होगी, लाइक जरूर कर दो। तो हीरे के संबंध में जो कैरेट होता है वो होता है हीरे का भार, और सोने के संबंध में शुद्धता होती है। सोने में शुद्धता नापी जाती है, चौबीस कैरेट का सोना सबसे शुद्ध होता है, और हीरे में कैरेट में हीरे का भार नापा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो, किस वैज्ञानिक ने पोलोनियम की खोज की थी? तो पोलोनियम की खोज करता है Marie Curie. Option number C Marie Curie right answer है। मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में कैसी होती है? तो मनुष्य की स्मरण शक्ति यदि आप कंप्यूटर की तुलना में देखेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा सामान्य होती है। ऑप्शन नंबर ए सामान्य राइट आंसर हो जाएगा।
अगर किसी मिश्र धातु में एक धातु पादर मतलब पारा है तो इसे क्या कहेंगे? तो मिश्र धातु में यदि पारा हो तो उसको अमलगम कहा जाएगा। Option number C amalgam right answer है। लोहे पर भाप की अभिक्रिया से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो लोहे पर भाप की अभिक्रिया से हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होगी। Option number A hydrogen gas right answer है। निम्न में से कौन सा गुण कार्बनिक यौगिकों में प्रायः नहीं होता है? तो कार्बनिक यौगिकों में प्रायः जल में विलेयता नहीं होती है। ऑप्शन नंबर ए जल में विलेयता नहीं होती है। नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? तो राइट आंसर हो जाएगा नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल मिलाएंगे तो उदासीनीकरण की अभिक्रिया होती है, जिससे दही जैसा पदार्थ उत्पन्न होगा। ऑप्शन नंबर बी उदासीनीकरण राइट आंसर है। किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? तो रासायनिक अभिक्रिया में यदि ऑक्सीजन का अनुपात बढ़ रहा है मतलब उपचयन अभिक्रिया हो रही है। ऑप्शन नंबर बी उपचयन अभिक्रिया हो रही है। संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का मुख्य घटक इनमें से क्या है? तो सीएनजी जो है उसका मुख्य घटक है आपका methane. Option number B methane right answer है। असंगत का चयन कीजिए, यहां पर आपको जो दिए गए हैं उसमें से एक गलत है, तो आपका ए बी पॉजिटिव सर्वदाता ये गलत है। आपको कमेंट करके बताना है कौन सा रक्त समूह सर्वदाता होता है, कौन सा रक्त समूह यूनिवर्सल डोनर या सर्वदाता होता है, कमेंट करके बताना है। परिशुद्ध एल्कोहल होता है, तो जो परिशुद्ध एल्कोहल होता है वो हंड्रेड प्रतिशत इथाइल एल्कोहल होता है। ऑप्शन नंबर डी। पेशियों की कार्यात्मक इकाई कौन सी है? तो पेशियों की कार्यात्मक इकाई आपकी साक्रोमियर है। ऑप्शन नंबर सी सैक्रोमियर, ये पेशियों की कार्यात्मक इकाई है। सिनेप्स क्या है? तो सिनेप्स जो होता है ये दो समीपस्थ न्यूरॉन के मध्य का क्षेत्र कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी दो समीपस्थ न्यूरॉन के मध्य का क्षेत्र, इसको सिनेप्स कहा जाता है। थायराइड ग्रंथि की अति सक्रियता का क्या परिणाम होता है? तो थायराइड ग्रंथि यदि ज्यादा सक्रिय हो तो ग्वाइटर रोग, ऑप्शन नंबर ए ग्वाइटर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। पादप कोशिका में रिक्तिका किस निर्दिष्ट झिल्ली में से जुड़ी होती है? तो पादप कोशिका में रिक्तिका ये टोनोप्लास्ट ऑप्शन नंबर ए से जुड़ी होती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। सिस्ट सिस्टाइसिस सिस्टाइटिस निम्न में से किस अंग का संक्रमण है? तो सिस्टाइटिस ये आपका यूरिनरी ब्लैडर का संक्रमण है। ऑप्शन नंबर यहां पर C urinary bladder right answer है। विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है। ऑप्शन नंबर बी रिकेट्स रोग राइट आंसर है। एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन लगभग कितना आंतरिक रस स्रावित होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन आप देखेंगे तो दो लीटर आंतरिक रस स्रावित होता है। Option number C. Hanger Langerhans की दीपिका की खोज किस चिकित्सा शास्त्री ने की थी? तो लैंगरहेंस की दीपिका की खोज लैंगरहेंस ने की थी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, जिसका आंसर आप कमेंट करके देंगे। निम्न में से कौन सा संघ ऑर्थोपोडा का उदाहरण है। इनमें से कौन सा संघ ऑर्थोपोडा का उदाहरण है? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, मगरमच्छ या तिलचट्टा। इनमें से कोई एक आंसर सही है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बताएंगे कि इनमें से कौन सा आंसर सही है। दोस्तों वीडियो यदि आपको अच्छा लगा होता तो अपने ग्रुप में भेजिए, व्हाट्सअप ग्रुप में और टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कीजिए। हम इतनी मेहनत करके आपको वीडियो ला रहे हैं। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जिसको पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लो। एक हज़ार बच्चों को निन्यानवे रुपये मिलेगी ये पीडीएफ, बाकी नहीं तो तीन सौ रुपये की पीडीएफ है, फिर इसका रेट तीन सौ हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।